इतने ज़्यादा टेस्टी कि मुंह में जाते ही ये घुल जाएं, बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल नरम मुलायम, बहुत ही ज़बरदस्त कबाब है ये। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Nahid and welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं hare Bhare Kabab. विंटर की रेसिपी है। विंटर जाने से पहले फटाफट इसे बना लें, इसे इंजॉय करें। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और muli ke lachche के साथ और हरी चटनी के साथ भी ज़बरदस्त लगते हैं। 1 कप मैंने लिए हैं हरे मटर, अराउंड ये 150 ग्राम है छिले हुए। और ये मैंने लिए हैं palak, ये सारे मैंने इसके पत्ते तोड़ लिए हैं और थोड़े थोड़े से डंठल भी मैंने इसमें छोड़ दिए हैं। इन सभी को करना है हमें ब्लांच। पानी जैसे ही उबलने लगेगा इसमें हम डाल देंगे हरे मटर और palak. इन दोनों को हम 4 से 5 मिनट तक ही ब्लांच करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है। 4 से 5 मिनट इसको ब्लांच करने के बाद इसको हम डाल देंगे ठंडे ठंडे पानी में। ऐसे तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है यहाँ पे, तो बिल्कुल आइस वाटर में डालने की ज़रूरत नहीं है, पानी बिल्कुल आइस बना हुआ है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब कर लें एंड एक लाइक ज़रूर से दें। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगती है आपको रेसिपी तो आपके एक लाइक और कमेंट से मुझे और हिम्मत मिलती है अच्छी अच्छी recipes बनाने के लिए। तो हमारे palak और मटर हो गए हैं ब्लांच, इसे मैंने डाल दिया ठंडे पानी में। और इसको हम ठंडे पानी में डालने के बाद जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो हाथों से हम palak के पत्तों को खूब अच्छे से निचोड़ लेंगे और मटर को भी पानी से निकाल देंगे। उसके बाद हम इसको ब्लेंड करेंगे कबाब बनाने के लिए। तो मैंने एक लिया है ब्लेंडर जार और palak के पत्तों को मैंने दोनों हाथों के बीच में डालकर खूब अच्छे से निचोड़ लिया है कि इसमें ज़रा सा भी पानी ना रहे। और इसी के साथ हम डाल देंगे इसमें हरे मटर। कुछ और ingredients हम ऐड करेंगे जिससे कि हमारे कबाब बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाएंगे। हरी मिर्च, हरा धनिया, लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा अदरक, इन सभी को हम ग्राइंड कर लेंगे और इसको हम निकाल लेंगे एक बोल में। इसको हमें दरदराई पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। अब इसी के साथ हम इसमें डालेंगे 100 grm paneer और 2 आलू हैं और इसे हमें ग्रेट करके इसमें ऐड करना है। तो सारे पनीर और आलू को हम ग्रेट करके इसमें डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई करें इस विंटर। शाम में स्नैक में बनाएं या फिर पार्टी के स्टार्टर में आप रख सकते हैं, कोई गेस्ट आए तो उन्हें भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है। और इसी के साथ हम आलू को भी ग्रेट कर देंगे। मैंने palak और मटर की और भी बहुत सारी recipes अपने चैनल पे अपलोड की हैं, आप उसे भी चेक करें। विंटर्स की बहुत ही बढ़िया बढ़िया रेसिपी मैंने अपने चैनल पे डाली हैं। इसी के साथ हम डाल देंगे 1 teaspoon chat masala, 1 teaspoon garam masala and salt according to taste. 4 tablespoon हम इसमें डालेंगे भुना हुआ बेसन। बेसन आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको गीला लगेगा तो आप इसमें थोड़ा और बेसन ऐड कर सकते हैं बाइंडिंग के लिए। बहुत ही बढ़िया से मिक्स करने के बाद हम हाथ में लगा लेंगे तेल और अच्छे से हाथ को तेल से ग्रीस करने के बाद हम इसके बनाएंगे कबाब्स। तो बस एक बार मैं अच्छे से ग्रीस कर लूँगी और एक ही बार ग्रीस करने के बाद हमारे सारे कबाब बन जाएंगे।
तो जितने बड़े साइज़ के आपको कबाब बनाने हैं उतना पोर्शन लेके हम इस तरीके से फ्लैट करेंगे हथेली के बीच में गोल करके, और इसमें एक लगा देंगे काजू के पीस, जिससे देखने में बहुत ही बढ़िया लगेंगे ये और खाने में भी अच्छे लगते हैं। बस इसी तरीके से हम सारे कबाब बना सकते हैं। आप इसमें बाइंडिंग के लिए ब्रेड क्रम भी डाल सकते हैं, कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर सकते हैं, बट आम तौर पे कबाब हम बना रहे हैं तो कबाब में बेसन ही जाता है, कॉर्नफ्लोर और ब्रेड क्रम नहीं जाते हैं। बट आप अगर आपके पास बेसन नहीं है तो आप उसको डाल सकते हैं, ब्रेड क्रम या फिर कॉर्नफ्लावर। तो इसी तरीके से मेरे सारे कबाब बनकर रेडी हो जाएंगे। उसके बाद हम इसको शैलो फ्राई करेंगे। तो आप इसको चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं या फिर शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैं इसे शैलो फ्राई करूँगी। तो पैन में ऐड करेंगे हम थोड़ा सा ऑयल, ज़्यादा ऑयल नहीं करेंगे डालेंगे क्योंकि हम डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं। और ऑयल जैसे ही हमारा बढ़िया से गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे अपने सारे कबाब्स। तो काजू वाली साइड्स को हम पहले डालेंगे नीचे की साइड में और फिर बाद में हम दूसरी साइड से भी अच्छे से पका लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पर इसे हमें पाँच से छः मिनट एक साइड से पकाना है और पाँच से छः मिनट इसे दूसरी साइड से भी हम पका लेंगे और अच्छा सा गोल्डन सा क्रिस्पी करके हम इसे निकाल लेंगे। तो मैक्सिमम दस से बारह मिनट में हमारे ये कबाब बनकर रेडी हो जाते हैं। एक बैच में आप जितने भी डाल सकते हैं उतने कबाब बनकर रेडी हो जाएंगे। बहुत ही झटपट भी बन जाता है, बहुत ही कम ingredients के साथ बनते हैं और बहुत ही टेस्टी भी बनते हैं। तो लाजमी बनाएं, फीडबैक मुझसे शेयर करें कि आपके कबाब कैसे बने। और ये निकाल लेती हूँ मैं इसे। अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं ये कबाब देखने में और उतने ही ज़बरदस्त ये खाने में भी लगते हैं। तो इसको मैं ग्रेटेड मूली के साथ सर्व करूँगी और हरी चटनी के साथ। तो मैं एक मूली ले रही हूँ, उसको इस तरीके से मैं ग्रेट कर रही हूँ, कद्दूकस कर रही हूँ। और मैंने green chutney बनाई है, सिंपल धनिया पुदीना, हरी मिर्च, नींबू और लहसुन के साथ मैंने बनाया है हरी चटनी। तो ये बीच में सेंटर में हम चटनी डाल देंगे और साइडों में इसके हम कबाब्स रख देंगे। तो ये हमारी प्लेटिंग भी हो जाएगी कबाब की। और मूली के ऊपर हम थोड़ा सा chat masala स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे कि ये सादी सादी ना लगे, इनमें भी थोड़ा सा टेस्ट आ जाए। और बस अब इसमें हम अपने कबाब को रख देंगे और ये गर्मा गर्म कबाब हम सर्व करेंगे। मेरे घर में तो ये बहुत ही ज़्यादा चाव से खाया जाता है। आप भी बनाएं, खाएं, दुआओं में याद रखें। फिर मिलूँगी एक और आसान, मज़ेदार और एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।